हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Aachhe Vlogs में। और अभी सुबह का समय हो रहा है और मैं बना रही हूँ यहाँ ब्रेक ब्रेकफास्ट। और ब्रेकफास्ट में आज मैं बना रही हूँ वेजिटेबल उपमा, जिसके लिए सारी सब्जियों को मैंने नमक और हल्दी दे के अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब इसमें मैं थोड़ा पानी दे के इन्हें ढक के पकाऊंगी। इसके बाद फिर मैं इनमें सूजी मिलाऊंगी। और इसी के साथ साथ देखिए पानी डाल दिया मैंने। अब इन्हें मैं ढक के थोड़ा देर उबलने के लिए रख दूँगी। और यहाँ दूसरी तरफ मैं सूजी बना रही हूँ, अपने छोटे बेटे लक्षित के लिए सूजी सूजी का खीर बना रही हूँ, जिसमें मैं आधा पानी और आधा दूध मिक्स करूँगी, क्योंकि पूरा दूध का बनाने से ना वो नहीं खाता है, इसलिए मैं इसी तरह से उसके लिए खीर बनाती हूँ। और यहाँ देखिए मेरी पानी उबल गए हैं। अब इसमें मैं धनिया पत्ता और सूजी मिला के बस थोड़ा सा पकाऊंगी दो मिनट और बन गया। यहाँ दूसरी तरफ खीर भी बन गया। ये बहुत जल्दी बन जाने वाला ब्रेकफास्ट है। और ये देखिए बातों बातों में नाश्ता भी हमारा रेडी हो गया। और नाश्ता करने के बाद मैं बच्चों को लेकर थोड़ी देर के लिए छत पे आई हूँ, ताकि ये लोग भी थोड़ा सा खेल लें, क्योंकि अभी विंटर स्टार्ट हो गया है ना, तो शाम जल्दी हो जाता है, तो शाम को बच्चे छत पे नहीं आ पाते हैं, क्योंकि लक्षित का शाम को पाँच बजे उठ सो के उठने का ही टाइम है और पाँच बजे तक यहाँ पूरा शाम हो जाता है, एकदम अंधेरा हो जाता है, तो शाम को छत पे ही बिल्कुल नहीं आ पाता है। तो इसलिए मैंने अभी विंटर में इनका रूटीन थोड़ा चेंज कर दिया है, तो शाम के बदले मैं अभी सुबह के टाइम ही इन्हें लेकर आ जाती हूँ। और सुबह का धूप भी अच्छा लगता है विंटर में, तो बच्चे आराम से धूप में थोड़ी देर खेल भी लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Aachhe Vlogs में। और हमारा ब्रेकफास्ट हो गया है, है ना केंडू? हमारा ब्रेकफास्ट हो गया है। और ब्रेकफास्ट के बाद थोड़ी देर इसको लेके मैं छत पे गई थी दोनों भाई को, आ, क्योंकि अभी विंटर्स आ गए ना, तो शाम को छत पे नहीं जा पाता है, जल्दी शाम हो जाता है, अंधेरा हो जाता है। तो फिर मैं अभी मॉर्निंग में इन्हें लेके जाती हूँ और सुबह का धूप भी अच्छा रहता है, तो थोड़ी देर छत पे खेल के आ गए। फटाफट फिर लंच बनाते हैं, तब तक अभी छत पे से आए तो ये भी थोड़ी देर खेलेंगे, तो मैं अपना काम कर लूँ। फिर उसके बाद बारह, अभी विंटर्स है तो मैं बारह एक बजे के बीच में इन्हें नहलाती हूँ, तो तब तक मैं लंच बना लूँ। तो फिर चलिए ज़्यादा बात नहीं करते हैं और अपना काम शुरू करते हैं, ठीक है कैंडू? मम्मी काम कर ले? नहीं, आप खेलो, भैया के साथ खेलेंगे? नहीं, मम्मी के पास रहेंगे।
मम्मी पास।
मम्मी पास। अच्छा गाइस को बाय कर दो, फ्रेंड्स लोगों को
बाय।
फ्लाइंग किस दे दो।
बाय बाय चले अब मम्मी काम करेगी? अब भैया के साथ खेलो, भाई जी के साथ। नहीं, मम्मी के पास रहेंगे।
मम्मी पास।
मम्मी पास। तो मम्मी खाना कैसे बनाएगी? हम्म? अच्छा थोड़ा देर मम्मी के साथ खेलेंगे, ठीक है? उसके बाद मम्मी काम करेगी, ओके? नहीं। अच्छा ठीक है, चलो चलो थोड़ा देर खेलेंगे। क्या है? कैंडू? गिराना नहीं बेटा। ये क्या है? पत्ता। पत्ता है। दे दो मम्मी को, दे दो। दे दो मम्मी को। दे दो। हाँ thank you Kendu thank you और ले फिर से लेंगे। गिर जाएगा बेटा। मम्मी सब्ज़ी में देगी धनिया पत्ता। दे दो मम्मी को। अरे वो चुप करता है। अरे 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 गिर जाएगा। आ, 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 आ। हाँ। बस गंदा हो जाएगा दे दो मम्मी को। दो मम्मी टोमेटो देगी आजा। आज फिर से आ गया तू। क्या चाहिए अब? पत्ता। पत्ता पत्ता नहीं बेटा वो खराब हो जाएगा बेटा। मम्मी साफ़ करके रखी है। ए लो ए लो गाजर लो। गाजर ए अभी नहीं अभी नहीं वॉश करके दे रही हूँ। ले ले। क्या खा रहा है कैंडू? क्या है? कैरेट। कैरेट। क्या खा रहा है कैंडू? अच्छा ठीक है, जाओ खाओ। ये अभी मैंने कैंडू को कैरेट दिए छिलके तो वो कैरेट खा रहा है तो अब मैं किचन में आई हूँ काम करने, वरना वो मुझे छोड़ ही नहीं रहा था। छत पे से खेल के आया इतना देर, लेकिन फिर भी अभी उसे मम्मी के साथ ही खेलना है। और ये Pomfret fish, इसे छत पे जाने से पहले मैंने नमक और हल्दी दे के मैरिनेट कर दिया था। तो अभी लंच में मैं यही बनाऊंगी। और ये ढेर सारे बर्तन हैं जो नाश्ता, जो ब्रेकफास्ट बना सुबह का, उसके बाद के बर्तन हैं, जिन्हें मैं साफ़ करके छत पे गई थी। तो पहले मैं इन्हें सब रख दूँ अपनी जगह पे, उसके बाद फिर अभी लंच बनाना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम कर लेंगे और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें अपनी सारी मछलियों को फ्राई कर लेंगे। और मैं मछली हमेशा सरसों के तेल में ही बनाती हूँ क्योंकि सरसों के तेल में बना हुआ मछली का टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो हमारे घर में जो भी चीज़ें ऐसे सारा खाना ही सरसों के तेल में ही बनता है, स्पेशली नॉन वेज तो मैं सरसों तेल में ही बनाती हूँ। और यहाँ देखिए मैंने सारी मछलियों को फ्राई कर लिया है। और जब ये तेल फ्राई हो जाएंगे ना, इसके बाद जो तेल बचेगा उसे हमें फेंकना नहीं है, उसी तेल में हम मछली का मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए ये सारी मछलियाँ मैंने अच्छे से लाल, दोनों तरफ से लाल होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब हम इस तेल में, अगर आपको ज़रूरत पड़े तो और इसमें तेल डाल सकते हैं, लेकिन मेरा यहाँ पे इनफ तेल है तो इसी में मैं बाकी के मसाले तैयार कर लूँगी। यहाँ एक चम्मच जीरा, एक लाल मिर्च और दो मीडियम साइज़ के प्याज को पीसकर उसका पेस्ट बना लिया था, तो वो मैंने दे दिया है। और अब इस पेस्ट को हम थोड़ी देर भूनेंगे। उसके बाद इसमें मैं एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट मिलाऊंगी। देखिए प्याज भुन गए, अब इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट मिला के थोड़ी देर इन्हें भी भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। इसके बाद हम इसमें सारे पाउडर मसाले डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर। यहाँ पे सब कुछ मैंने एक एक चम्मच डाला है। मिर्ची आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने पानी भी डाल दिया ताकि मसाले जले ना। और फिर सभी मसालों को अच्छे से भून के मिला लेंगे। और उसके बाद मैंने इसमें एक कटा हुआ टमाटर और नमक डाल के भून लिया है। और इन सबको अच्छे से मिला देना है ताकि सभी मसाले टमाटर सब एक अच्छे से मिल जाए। और उसके बाद इन्हें मैं फिर मैं ढक के पकाऊंगी ताकि टमाटर गल जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने ढक दिया है इसे। और कुछ देर बाद, दो तीन मिनट बाद फिर हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और मसाले भी भुन चुके हैं। और इसे अब हम ऐसे ही बिना ढके दो मिनट और भूनेंगे इसे चलाते हुए। और जब ये मसाले तेल छोड़ देंगे तब इसमें हम पानी डालेंगे। और ग्रेवी के हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं, आपको कितना ग्रेवी चाहिए। तो यहाँ पे मैं हाफ़ किलो यानी आधा किलो मछली का ग्रेवी बना रही हूँ। पाँच फ़िश थे मेरे पॉम्पलेट फ़िश, जिस जो कि आधा किलो करीब था। तो उस हिसाब से मैंने सारे चीज़ें ली हैं। अगर आपके आपकी मछली कम या ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे दो गिलास के करीब पानी मिलाया है। और अब इनको ढक के हम अच्छे से उबाल आने देंगे ताकि ये मसाले सारे अच्छे से पक जाएं। और जब एक उबाल आ जाएगा तब हम इसमें फ्राई किया हुआ जो अपना मछली है वो दे देंगे।
और उसके साथ मैं तीन से चार हरी मिर्च भी दूँगी। तो हरी मिर्च देने से एक तो फ्लेवर अच्छा आता है और मेरी सब्ज़ियाँ थोड़ी तीखी कम होती है क्योंकि मेरे बच्चे खाते हैं, तो मैं अपने लिए भी ये हरी मिर्च डालती हूँ ऊपर से ताकि मैं खा सकूँ। मेरे हस्बैंड भी तीखा कम खाते हैं, मेरे बच्चे भी बहुत कम खाते हैं, इसलिए मैं ग्रेवी में ज़्यादा तीखा नहीं देती हूँ। और इसमें मैंने कस-, काश्मीरी लाल मिर्च दिया हुआ जो कि बिल्कुल ज़्यादा भी तीखा नहीं होता है, बस उसमें कलर अच्छा आता है ग्रेवी का। और यहाँ देखिए दो तीन मिनट मैंने मछली देने के बाद भी ढक के पकाया और अब हम चेक कर लेंगे हमारी ग्रेवी अच्छे से हो तैयार हो चुका है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और धनिया पत्ता दे के बस इसे ढक के गैस बंद करके ढक के रख देंगे। उसके बाद हम कम से कम दो पाँच दस मिनट के बाद सर्व करेंगे ताकि गरम मसालों का भी फ्लेवर अच्छे से मछली में और ग्रेवी में अच्छे से मिल जाए। और ये देखिए हमारी मछली एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। और ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, ग्रेवी का कलर भी कितना अच्छा आया है और ये देखने में जितना टेस्टी लग रहा है खाने में भी उतना ही टेस्टी था। और आप एक बार इसे इस तरह से बना के ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और यकीन मानिए मेरे घर में भी सबको बहुत ही अच्छा लगा था। और फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe कैसी लगती है ये आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।
तो अभी शाम का वक्त हो रहा है और लक्षित भी उठ गया है और शाम का मेरा चाय और इन लोग का भी नाश्ता जो होता है इवनिंग स्नैक्स हो चुका है। और लक्षित अभी खेल रहा है मेरे साथ, क्योंकि हर्षित अभी उस रूम में पढ़ रहा है, पढ़ाई कर रहा है, अपना होमवर्क कर रहा है। तो जब तक वो होमवर्क कर रहा है मैं इसे इस रूम में रखी हूँ और खेल रहा है ये, क्योंकि फिर इसको मैं छोड़ दूँगी ना तो ये उस हर्षित को बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करने देता है। तो इसलिए अभी ये खेल ले, उसका होमवर्क हो जाए, फिर उसके बाद ये दोनों भाई खेलेंगे आपस में, फिर मैं जाऊँगी किचन में अपना काम करने।
काम।
और हाँ, काम काम करेगी ना मम्मी? नहीं, मम्मी काम नहीं करेगी, मम्मी सिर्फ इसके साथ खेलेगी, ठीक है? बाबू के साथ खेलेंगे ना?
मम्मी पास।
मम्मी पास रहेंगे, मम्मी के साथ खेलेंगे।
हम्म। मम्मी पास।
ठीक है, जाओ बुक पढ़ो जाओ। देखिए बिस्तर का हालत देख सकते हैं आप लोग, पूरे बेड पे टॉय फैले हुए हैं, उसकी बुक्स हैं, टॉय है, बस। है ना कैंडू?
हम्म।
आप खेल रहे हैं? क्या कर रहे हैं? गाड़ी चला रहे हैं?
हम्म।
चलो गाड़ी चलाओ। बस अभी अपना बस दिखा रहा है। कौन सा कलर का बस है बाबू का? ऑरेंज। तो जब तक हर्षित पढ़ाई कर रहा है ये मेरे पास ही रहेगा, फिर उसका होमवर्क कंप्लीट हो जाए एक बार, उसके बाद फिर दोनों भाई खेलेंगे, फिर मैं किचन में जाऊंगी। इससे ज़्यादा काम नहीं है किचन में, सिर्फ रोटियां बनानी है। तो बस एक बार होमवर्क करके उठ जाए, फिर मैं रोटियां बना लूँगी। तो इसी के साथ मैं इस ब्लॉग का यही एंड करती हूँ। फिर मिलूँगी आपसे अगले ब्लॉग में। मेरी recipe कैसी लगी वो भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो फिर हम करते हैं आप लोग को बाय बाय। कैंडू बाय बाय कर दो।
Bye bye.
See you. Flying kiss दे दो।